स्वागत है सबका इस खुपसूरत स्टेडियम में टॉस के लिए यहां मौझूद हैं दोनों टीमों के कप्तान और मैच रेफरी मुझे नहीं लगता कि इस पिछ पे ज्यादा बदलाव आएगा टॉस का जीतना यहारना ज्यादा महत्वपूर नहीं इस पिछ पर एक खुपसूरत दिन क्रोकेट के लिए चलिए फील्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही यहां पर यह आए सलामी बले बाज दर्ट स्पिनर को लाया गया दुबारा आक्रमन के लिए फाइट चलिए सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए बॉल सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं यह बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी सीधा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस शौट को फील्डर रेक कवर पर फील्डर के बाजू से रंच रालिया इनोने बहुती जोड़दार अपील लेकिदम पायर के शरान नॉट आउट बल्ले बास नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार अवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रण बल्ले बास पूरे नियंत रण में थे वहाँ क्या बल्ले बास एक और बाउंटरी का प्रयास करेंगे देखते हैं जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा भारी अपील और पार kv पने निश email का थास बास जोर्डा पील गाफी नस्दी की मामला और ये रडव्यु लेते हुए गार क्या कर रादा क्या ठीडि़्ट को जब ओगरिक्ज आनका sais कोसी वहा सकतρά गल्णार काती। Assassini anything on hot spot English milhões औरे हाँ फिक्द रीडराtalk' Im Sitting in line 下 किए विक्ध के इन विक ग्विक वाँ काला इन की डिया है की रीडरा आवा पर प्कर गाँ लुर क्या की cat narciss सरय और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है हुआ है हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट बल्ले बास अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इनकी धीमी गतिकी गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं समाप्स हो सकती है हावर में खेल दिया है और ग्याप में भी चार रन बल्ले बास पूरे नियंत रन में थे वहाँ ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फिल्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहाँ बदकिस्मत रहे हैं वहाँ बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में यह है जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं यह बात विपक्षी टीम को बखू भी मालूम है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई संदेह नहीं था कि यह छे रन है यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंत रन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं बॉलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए खेला तो यह बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फिल्डर को मात नहीं दे पाए बहुत ही आक्रामक फिल्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में यह एक बहुत ही अच्छी रन नीती हो सकती है सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है हल्की हल्की बारिश नजर आ रही है हमें आशा है कि बारिश ज्यादा तेज न हो गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फिल्डर वहां मौझूद गैन बाज ने डीप एक्ष्ट्रा कवर पर भी एक फिल्डर लगाया है गैप में खेल दिया है दो रन की कोशिश होगी यहाँ रनिंग बिट्वीन दो वेकेट्स बहुत युम्दा रही है दोने बल्ले बाजो के बीच हवर में खेल दिया है और गैप में भी चार रन बल्ले बाज पूरे नियंत रन में थे वहाँ ग्राउंड पे पानी तो अब दिखनी शुरू हो गई है लगता है अब बैस जल्दी के पंतरा देंके बढ़िया शॉट बस सिंगल मिलेगा यहां बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन हवा में उठा दिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे जिस तरह की शॉट पिछ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंद बास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बल्ले बास गेंद को नीजे नहीं रख पाए लूज शॉट था बोलर को अपनी लाइन एंड लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ मेहतरीन गेंद बाल बाल बचे बल्ले बास पील्डर है कवर पर यहां तो नाक के नीचे से एक रंच चुरा लिया बास बल्ले बास हमेशा रंच चुराने के लिए तैयार रहते हैं इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्विंट विकेट्स रही है कि मानों ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक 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 एक्ट्रा रंच चुराने से इन्हें खेलते देख लगता है कि पेस बोलिंग जादा असानी से खेल लेते हैं स्पिनर को दूसरे छोड़ से लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए यह बढ़िया रनिंग अध्भूत रनिंग अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है चुरा लिया है यह बढ़िया रनिंग बिट्रीन दुट्रेंग जिस तरह आजकल स्पिनर की दूलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चके मारेंगे इस ओवर में यह सही ढंग से नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको खेल में बने रहने के लिए इनको अपनी रनों की आउसत को बढ़ाना होगा इस विकेट ने बड़ा अच्छा खेल दिखाया है थोड़ा बहुत गेंद बाजो के लिए था और अच्छे शॉट लगाने के लिए भी नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच शिर्वाती विकेट्स बहुत जरूरी होंगे फील्डिंग टीम के लिए विकेट्स अमाल के खेलना होगा यहाँ मैच ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी फील्डिंग में परिवर्तन फूप शॉट लगाया बल्ले बास ने पूरी तरह मिस्स किया वहाँ इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है बल्ले बास को कोई आइडिया नहीं था उस गेंद के बारे में शंदान गेंद बाजी वाओ बढ़िया गेंद बाजी का प्रदर्शन गेंद बास द्वारा व्लोश शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहाँ लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे कवा न बैठे बल्लेवाज अपनी पहली गेंद की तयारी करते हुए यह शॉट गया हवा में और गैप में भी गया शेट रक्षन में तबदीली क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है चलिए देखते हैं क्या शॉट लगा है करारी माँ ऐसे फॉर्म में खेल रहे यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं के फॉर्म उफ इस लाइफ वह क्या बात है वे बुनियाद शॉट पर ले बास द्वारा ठीक से पढ़नी पाए काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लॉट में थी गेंद कोई मौका नहीं था वहाँ पर बॉल सीधा सीमा रेखा के बाहर इनको बैटिंग करते देखना दर्श ये निये है बल्ले बास पूरी तरह से चूप गए बढ़िया बोलिंग ओ ऐसा लगता है गेंद को देखा ही नहीं वहाँ पर बोलर को अपनी लाइन एन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका फील्ड में बदलाओ चलिए देखते हैं के अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी वाओ बढ़िया गेंद बाजी का फिलर्शन गेंद बाज द्वारा समझदार इससे गेंद बाजी कर रहे यहां गेंद बाज बल्ले बाज को वो गेंद समझी नहीं आई करण बड़िये इसके जाल में से निकलना मुश्किल है कप्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डी पॉइंट लगाया है कराब शॉर्ट सेलेक्शन, बेल्कुल समझ नहीं पाएगे इसको बोलिंग में परिवर्थन, स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां टीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने फील्डिंग में परिवर्थन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म इस लाइफ वाह क्या बात है। यह गेंद फिर से डालने पड़ेगी वाइट बॉल्ड जो मदत इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा। बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शोर्ट खेलने की लगता है अपनी एकागरता खो बैठे। बहुत ही खराब गेंद और यह वाइट बॉल्ड गार्टिंग टीम अपने रिक्वाइड रन रेट को बना के रखने में बड़ा अच्छा कार्य कर रही है। कुछ अलक करने की कोशिश में गेंद बास अपनी लाइन नहीं पकड़ पाए वाइट बॉल्ड बहुत ही खराब गेंद और यह वाइट बॉल्ड दोनों बल्ले बाजों ने यहां एक पल के लिए भी रन रेट को अपने काबू से बाहर जाने नहीं दिया है। बहुत ही खुबसूरत बैटिंग। अच्छा रन रेट मेंटेन करते हुए। कुछ अलक करने की कोशिश में गेंद बाज अपनी लाइन नहीं पकड़ पाए। वाइट बॉल बल्ले बाज ने गेंद बाजी को सधारन बना दिया है। चलिए देखते हैं आगे क्या होगा। गेंद बाज कुछ अलक करने का प्रयास कर रहे हैं। वाइट डाल बैठे। बाटिंग टीम अच्छा रन रेट मेंटेन करते हुए। आसानी से दो रन ले सकते हैं यहां पर बल्ले बाज। बढ़िया रनिंग दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच। बल्ले बाज तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए। खेल दिया है गाप में और यह एक रांड। उपा के खेल दिया है गाप में गई और यह बैतरीन चौका। क्या शांदर जीत हाजिल किये बल्ले बाज विजय रन बनाने के बाद एक दुसरे को बदाई देते हुए दोनों ही खेमों के प्लेयर आपस में एक दुसरे का हाथ मिलाते हुए और द्रसिंग रूम की तरफ जाते हुए ट्रसिंगों के देटंगे घूमिए यजट मौझ्स करोचिए कि विजये बादनां में वे करेंगों मौझाओ कि वे प्रफ घूम से कि बाद कि दूम को अविजये बालस चानीए झाल पिले झाल